स्वागत है दोस्तों अपने YouTube channel ITI technical course में। दोस्तों ये paper Electrician Theory का है और यदि आप आईटीआई कर रहे हो और फ़र्स्ट ईयर पे हो तो आप ये क्वेश्चन ज़रूर देखना। ये सेमेस्टर टू है, मॉड्यूल नंबर टू है और basic wiring practice question paper है। इसके पहले मैं बहुत सारे Electrician Theory के फ़र्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के अलग-अलग अपलोड कर दिया हूँ। आप लोग प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हो। आपको इंजीनियरिंग ड्राइंग और एम्प्लॉयबिलिटी skill, workshop calculation, electrician theory सभी के क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट में आप ज़रूर विजिट करिए। डिस्क्रिप्शन पे सभी के लिंक दिए गए हैं, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बीस क्वेश्चन का सोल्यूशन कराऊंगा और बीस क्वेश्चन कैसे आया, क्यों आया, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। इसके पहले मैं फोर्टी क्वेश्चन करा चुका हूं, आज का है फोर्टी वन से नंबर साठ क्वेश्चन तक कराऊंगा, यानी साठ नंबर तक। आप लोग चैनल पे नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और दोस्तों को शेयर ज़रूर करना। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन आज का ये दिया गया है, कंड्यूट पाइप कैसे निर्दिष्ट किए जाते हैं। दोस्तों जो कंड्यूट पाइप होते हैं तो उसमें से आपको ये बताना है कि कैसे निर्दिष्ट किए जाते हैं, कैसे बनाए जाते हैं। ऑप्शन ए जैसे दिया गया लंबाई मीटर पे, ऑप्शन बी दिया दीवार की मोटाई एमएम में, ऑप्शन सी दिया आंतरिक व्यास एमएम में, ऑप्शन डी दिया है बाहरी व्यास एमएम में। तो इसका भी जो राइट आंसर होने वाला है वो होगा डी नंबर, व्यास, बाहरी व्यास एमएम में जो कंड्यूट पाइप होते हैं उसको निर्दिष्ट करते हैं। अगला प्रश्न है, पुनः तार बांधने योग्य फ्यूज के लिए फ्यूजिंग फैक्टर। पुनः तार बांधने योग्य जो फ्यूज होते हैं दोस्तों वो होते हैं किट कैट फ्यूज। फ्यूज हमारे तीन प्रकार के होते हैं, एक होते हैं किट कैट फ्यूज, एक होता है कार्टेज फ्यूज, एक होते हैं एच आर सी फ्यूज। ठीक, अब जो किटकाट फ्यूज होते हैं पोर्सलिन के बनाए जाते हैं और उसमें एक आधार होता है और एक बेस होता है। ठीक, अब ये जो किटकैट फ्यूज होता है इसमें हम रिवायरेबल कर सकते हैं और फ्यूज जल जाता है तो हम लोग वायर लगा के दोबारा यूज कर लेते हैं। अब इसी फ्यूज का जो फ्यूजिंग फैक्टर पूछा गया है तो उसका राइट आंसर होगा बी नंबर वन पॉइंट फोर होगा। अगला प्रश्न जैसे दिया गया है फोर्टी थ्री नंबर, फोर्टी थ्री दिया है पेंडेंट होल्डर संयोजन के लिए अंडर राइटर की गांठ का उद्देश्य क्या है। दोस्तों जो पेंडेंट होल्डर होते हैं संयोजन के लिए अंडर राइडर की जो गांठ है, गांठ का उद्देश्य बताना है। तो इसके जो राइट आंसर होने वाले हैं वो होगा डी नंबर, सामान के टर्मिनलों से तनाव कम करें। जो दोस्तों गांठ कर देते हैं, देखे होंगे आप लोग, लटकाने वाला जो बल्ब होल्ड, होल्डर होता है तो यहाँ पे जो डोरी होती है, डोरी को हम लोग गांठ बांध देते हैं। तो गांठ बांधने का उद्देश्य यही होता है ताकि हमारा बल्ब या होल्डर गिरे ना, सरके ना।
अगला प्रश्न दिया गया है 44 नंबर, फ्यूज कौन से प्रकार का है। अब आपको यहाँ पे एक डायग्राम दिख रहा है, अब आपको पहचानना है कि ये फ्यूज किस प्रकार का है, यानी कौन से प्रकार का फ्यूज है। अब इसका जो राइट आंसर होने वाला है, ऑप्शन तो दिया गया है चाकूधार कार्टिज फ्यूज, ऑप्शन बी दिया है हाई रप्चरिंग क्षमता वाला फ्यूज, ऑप्शन सी दिया फेरूल संयोजन कार्टिज फ्यूज। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होगा बी नंबर, हाई रप्चरिंग क्षमता, एच आर सी फ्यूज है। एच आर सी का फुल फॉर्म होता है हाई रप्चरिंग कैपेसिटी। ठीक, तो आपको यदि क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम पे तो आप कर सकते हो। इस फ्यूज का नाम है हाई रप्चरिंग कैपेसिटी यानी H R C fuse. Right answer B number correct हो जाएगा। अगला प्रश्न जिसे दिया गया है यहाँ पे 45 नंबर क्वेश्चन, 45 नंबर पे आपको ये बताना है विद्युत सामग्री का नाम। अब आपको दो सामग्री यहाँ पे दिख रही, फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर। अब आपको इसका नाम बताना है। ठीक, तो इसके नाम में से इसका जो ऑप्शन ए दिया है ब्रैकेट होल्डर दिया है, ऑप्शन बी दिया है एडिशनल स्क्रू प्रकार होल्डर दिया है, ऑप्शन सी दिया है कोण सिक्वेल लैंप होल्डर दिया है, ऑप्शन डी दिया है गोलियत एडिशनल स्क्रू लैंप होल्डर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होने वाला है 45 नंबर का, तो 45 नंबर का राइट आंसर होगा बी नंबर, एडिशनल स्क्रू प्रकार होल्डर। ये जो आपको होल्डर दिख रहा है इस होल्डर का नाम है एडिशन स्क्रू प्रकार होल्डर। अगला प्रश्न दिया गया है 46 नंबर है, वायरिंग परिपथ में प्रयुक्त प्रतीक का नाम। ये आपको सिंबल दिया है और इस प्रतीक यानी इस चिन्ह का या इस डायग्राम का नाम बताना है। आप लोगों को मैं पहले भी बताया था कि इलेक्ट्रिकल से संबंधित जो paper होते हैं उसमें से सिंबल आते हैं, प्रतीक आता है। आप लोग को सारे प्रतीक अनिवार्य रूप से आना चाहिए। 46 का राइट आंसर जो होने वाला वो होगा डी नंबर, प्लग और सॉकेट। इसका जो प्रतीक है ये प्लग है और एक सॉ ये प्लग है, ये सॉकेट है, मेल फीमेल। अगला प्रश्न जैसे 47 नंबर दिया गया है दोस्तों, एल श्रेणी एमसीबी के द्वारा किस प्रकार के भार को सुरक्षित किया जाता है। जो एल श्रेणी एमसीबी होती है उसके द्वारा जो भार होता है जो सुरक्षित किया जाता है, तो इसका राइट आंसर होगा 47 का बी नंबर होगा गीजर। एल श्रेणी के जो एमसीबी होती है, बहुत टाइप की एमसीबी होती है। जो एल श्रेणी की एमसीबी होती है उसको हम लोग गीजर में उपयोग करते हैं। अगला प्रश्न जैसे दिया गया है, यहाँ पे अगला प्रश्न दिया गया है 48 नंबर। 48 नंबर में दिया गया किस प्रकार का स्विच सर्किट में उपयोग करते हैं या किस प्रकार का स्विच सर्किट में यूज करते हैं। ठीक, इसका राइट आंसर होने वाला है 48 का बी नंबर होगा टू वे स्विच।
ये जो स्विच दी गई है ये टू वे स्विच है, यानी टू वे स्विच का जो टर्मिनल होते हैं कुछ इस तरह के ही होते हैं। अगला जैसे प्रश्न दिया गया है फोर्टी नाइन नंबर। दोस्तों फोर्टी नाइन नंबर में ये है, कम धारा रेटेड केबल को उच्च धारा भार में जोड़ने क्या प्रभाव होगा। जो कम धारा रेटेड की केबल होती है जो उच्च धारा भार में जोड़ने का प्रभाव पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर होगा फोर्टी नाइन नंबर का डी नंबर करेक्ट, गर्मी के कारण केबल खराब होगी। अगला प्रश्न दिया गया फिफ्टी नंबर, कंड्यूट सामग्री का क्या नाम है। दोस्तों जो कंड्यूट सामग्री होती है इसका नाम आपको बताना है, तो इसकी जो कंड्यूट सामग्री इसका राइट आंसर होने वाला है वो होगा सी नंबर। ठीक, ये जो कंड्यूट पाइप है ये होता है निरीक्षण बैंड। अगला प्रश्न है फिफ्टी वन नंबर दिया गया है, मध्यवर्ती इंटरमीडिएट स्विच के साथ कितने टू वे स्विच एक लैंप को तीन अलग-अलग स्थानों से नियंत्रित करने के लिए उपयोग किए जाते हैं। दोस्तों जो इंटरमीडिएट स्विच होती है में जो स्विच का यूज किया जाता है तीन अलग-अलग स्थानों से कंट्रोल करते हैं। इसका जो राइट आंसर होगा फिफ्टी वन का वो होगा बी नंबर। ठीक, अगला प्रश्न इसे दिया गया है, यहाँ पे फिफ्टी टू नंबर दिया गया है, कंसील्ड वायरिंग का क्या फ़ायदा होता है। दोस्तों जो कंसील्ड वायरिंग होती है उसका मेन फ़ायदा ये होता है नमी से सुरक्षित। हम लोग कंसील्ड बाइंडिंग इसीलिए करते हैं ताकि नमी से सेफ रहे, सुरक्षित रहे। और अगला प्रश्न दिया गया फिफ्टी थ्री नंबर है, आरेख का क्या नाम है। ये जो आरेख दिया गया है इसका नाम बताना है, तो इस वाले आरेख का नाम क्या होगा। इसका राइट आंसर होगा डी नंबर, परिपथ आरेख यानी सर्किट डायग्राम। अगला प्रश्न जैसे दिया गया है यहाँ पे फिफ्टी फोर नंबर, फिफ्टी फोर ये है, एच आर सी फ्यूज हेतु फ्यूजिंग गुणांक क्या होता है। दोस्तों एच आर सी जो फ्यूज होता है उसका फ्यूजिंग गुणांक या फ्यूजिंग फैक्टर होता है, तो इसका राइट आंसर होगा B number one point one. H R C fuse को वन पॉइंट वन होता है और किट कैट फ्यूज को वन पॉइंट फोर होता है। तो अभी इसका right answer B number correct हो जाएगा। अगला प्रश्न फिफ्टी फाइव नंबर दिया गया है, किस प्रकार के रिले को एसी और डीसी दोनों में संचालित किया जा सकता है। ऐसी कौन सी प्रकार की रिले है जिसको हम एसी और डीसी दोनों के लिए ऑपरेट कर सकते हैं, चला सकते हैं। इसका राइट आंसर होगा सी नंबर, आवेग रिले। अगला प्रश्न है 56 नंबर दिया गया है यहाँ पे। 56 नंबर है, विद्युत उपकरणों में प्रयुक्त सामग्री का क्या नाम है। दोस्तों आपको ये इसमें से ये बताना है कि जो प्रयुक्त विद्युत उपकरण है इसमें से जो प्रयुक्त सामग्री है तो इसमें से कौन सी सामग्री है। इसका राइट आंसर होने वाला है सी नंबर होगा, सीधे प्रवेश के साथ लौह संयोजन। अगला जैसे प्रश्न दिया गया है 57 नंबर, 57 नंबर ये है सामग्री प्रतीक का नाम। दोस्तों आपको बताना है कि इस सामग्री प्रतीक का नाम क्या है। इसका राइट आंसर होगा डी नंबर, बहुस्थितित एकल ध्रुव स्विच। अगला जैसे प्रश्न दिया गया है, घरेलू तारों में लचीली तारों का क्या उद्देश्य है। धोरो दोस्तों जो घरेलू तार होती है उसमें जो लचीली तार होती है, लचीली कहे तो फ्लेक्सिबल तार, तो इसमें जो फ्लेक्सिबल तार होता है उसका कार्य ये है ट्रांसपोर्टेबल उपकरण कनेक्शन के लिए। अगला प्रश्न दिया है किस परिपथ भंजन का उपयोग, 59 क्वेश्चन ये दिया है कि किस भंजंग परिपथ का उपयोग 100 एम्पियर धारा रेटिंग से ऊपर किया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा 59 का वो होगा C number, moulded case circuit breaker M C C B. अगला जैसे प्रश्न है 60 नंबर, तांबे के फ्यूज तार पर टिन कोटिंग का क्या उद्देश्य है। टिन कोटिंग का उद्देश्य यहाँ पे ये है तांबे के तार का ऑक्सीकरण रोकना। Right answer C number correct हो जाएगा। दोस्तों ये आपके, मैं अभी दो क्वेश्चन और करा देता हूँ, सिक्सटी वन सिक्सटी टू भी। चार कुचलित चालकों के समूह का नाम, चार कुचलित चालक चालकों का समूह का नाम बताना है। इसका सिक्सटी वन का राइट आंसर ये होगा सी नंबर करेक्ट। अगला है लैंप, चार लैंप को नियंत्रित करने के लिए गोदाम वायरिंग सर्किट में कितने दो तरह के स्विच आवश्यक हैं। इसका राइट आंसर होगा सिक्सटी टू नंबर का बी नंबर करेक्ट तीन। यानी चार लैंप को कंट्रोल करने के लिए आपको जो गोदाम वायरिंग होती है उसमें तीन स्विच की आवश्यकता पड़ेगी। दोस्तों सेवन सिक्सटी टू क्वेश्चन हो गए हैं और इसके आगे के क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। आप लोग चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.